दोस्तो देश के सबसे बड़े बिजनेश मैन मुकेश अंबानी का नाम दुनिया के टॉप रिचेश्ट लोगों में शुमार है ये बात लगवग सभी लोग जानते हैं मुकेश अंबानी का बिजनेस हो या उनकी लाइफ स्टाइल हमें साथ चर्चा का विशाय बना रहता है लेकिन आज हम आपको मुकेश अंबानी के बारे में नहीं बलकि 3 लाग की चाय पीने वाली और 40 लाग की साड़ी पहनने वाली रिलायंस फांडेशन की चेयर परसन और फाउंडर निता अंबानी की महेंगी चीजों की कलेक्शन में से एक उनके ज्वैलरी कलेक्शन के बार करती थी लेकिन कहते हैं ना वक्त बदलने में देर नहीं लगती मुकेश अंबानी के साथ साधी करके निता अंबानी के साथ कुछ ऐसा ही हुआ और उनकी पूरी लाइफ चेंज हो गई आज उनके पास किसी भी चीज की कोई भी कमी नहीं है वो एक रॉयल लाइफ स्टाइ ये बात अलग है कि और महिलाओ को अपने शौक पूरा करने से पहले सो बार सोचना पड़ता है लेकिन निता अंबानी को अपने महंगे गहने खरिदने के लिए कोई सोचना पड़ता नहीं है गुल्ड और कुंदन ज्वैलरी निता अंबानी को सबसे ज्यादा पसंद है अ वलिवूड सेलिब्रिटीज काफी बेताब रहते हैं निता अंबानी को आउटफिट के साथ ज्वैलरी मेच करना भी काफी अच्छी तरह से आता है आकास अंबानी के शादी में निता अंबानी ने लाल रंग की साड़ी के साथ वाइट और ग्रीन ज्वैलरी पहनी थी माना जाता है कि ये ज्वैलरी निता अंबानी की ज्वैलरी कलेक्शन में से सबसे महंगी ज्वैलरी में से एक है ये तो फिर भी नेकलेस है जिसके किम्मत करोडों में होगी पर उनकी अंगुठी की शुरू आती किम्मत भी 5-7 लाक रुपे होती है हाला कि निता अंबानी की ज् सो रूपय थे जो आज के टाइम में 50 लाख से भी ज्यादा हो जाती है अब इतने सारे रूपय में तो हम तो तीन गर भी खरीच सकते हैं एक रिंग की किम्मत में तीन घर खैर छोड़ो बड़े-बड़े लोगों के बड़ी-बड़ी बाते लेकिन जो भी हो निता अंबानी ह हमारी तरह तो बिल्कुल नहीं रह सकती क्योंकि हम आम आदमी के मुश्किले जहलना पर सभी के बस की बात नहीं होते हैं हाँ तो मेरे प्यारे आम आदमी भाई-बहनो वीडियो अच्छा नगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बाई